नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सबका इंफो कमणी चैनल में मैं हूँ आपका होस्ट अखियास आज हम लोग जानेंगे कैसे टाटा कमणी की शुरुवात हुई और कैसे इतनी सक्सेस्फुल बनी स्टार्ट करते हैं कमपनी के फॉंडर से कमपनी के फॉंडर हैं नुसरवान जी टाटा इनका जनम हुआ था तीन मार्च 1839 को सौथ गुजरात के एक छोटे से कस्वे नौसेरी में इनके पिता नुसरवान जी और मा जीवन भाई नुसरवान जी फार्सी फाद्रियों के फैमिली में पहले बिसनसमें थे इनकी किसमत इनको मुंबई बिसनस में खदम रखा जम्शेच जी 14 साल के उमर में ही अपने पिता जी का बिसनस में साथ देने लगे थे जम्शेच जी ने एलिफिंस्टोन कॉलेज में अड्मिशन लिया जहां अपनी पढ़ाई के दवरा नहीं हीरा भई दाबू से शादी कर ली 1858 में ये 29 साल की उमर तक काम किया उसके बाद 1868 में एक ट्रेडिंग कंपनी खोली 21,000 रुपए के इन्वेस्टमेंट के साथ इसके बाद इन्होंने एक नीलाम हो चुकी आईल मिल को खरीदा चिंच पोकली में और उसको काटन मिल बनाया और इसका नाम रखा अलेक्जांडर मिल इस का नाम रखा एंप्रेस मिल एंप्रेस नाम इसलिए रखा गया था के कुई विक्टोरिया ने साल 1877 में हिंदुस्तान की महारानी होने का खिताब लिया था जम्षे जी टाटा के जिंदगी के चार मकसद थे पहला आयरन और स्टील की कमपनी लगाना दूसरा वर्ड क्लास इंस्ट्यूट बनाना तीसरा एक आलिशान होटल बनाना और चौता हाइड्र एलक्लिक पैंट लगाना जिससे पानी से बिजली तयार की जा सके लेकिन अफसोस जब तक ये जिन्दा थे इनका एक ही खौप पूरा हो पाया ओ था आलिशान होटल बनाने का इस होटल को बना आया था इन्होंने ताजमाहल होटल का इनाउग्रेशन किया तीन डिसमबर 1903 को इस होटल को बनाने की लागत थी ग्यारा मिलियम यानिके चार करोड एकीस लाग रुपए और और इस होटल की एक खास बात ये थी कि पूरी हिंदुस्तान के होटल में से सिर्फ ये की होटल में बिजली थी क्ला इस होटल का इस होटल के बनाने के एक साल के बाद एजय नाइन एनर्टि में जर्मैनी में जंशी टाटा की मुरूच्य हुई इनकी मुरुत्यु के तीन साल बाद इन्होंने जो बुनियाद डाली थी उनके बेटे दुराब जी टाटा ने 26 अगस्ट 1907 को टाटा एरन अन्स्टील कमपनी की शुरुवाती जिसका शॉर्ट फार्म है टिसको ये एक मल्टीनेशनल कमपनी है 1939 में ब्रिटिश एंपायर में सबसे बड़ा स्टील प्लांट था है टिसको जब तक 1970 का दशक आया तब तक एक कमपनी 40,000 से भी ज्यादा लोगों को जमशितपूर में रोजगार देने लगी थी और कॉल माइन्स में 20,000 लोगों को रोजगार देने लगी थी इसके बाद में 2005 में कमपनी का नाम टिसको से निकाल कर टाटा स्टील बना दिया गया आज एक कमपनी एशिया की सबसे बड़ी स्टील मेनफेक्टरिंग कमपनी है और दुनिया में पांचवे नंबर पे हैं आज के टाइम पे टाटा के 29 से भी से भी ज्यादा पब्लिकली लिस्टेड टेटली जैगवार लैंड रोवर मार्को पोलो बस और ऐसे बहुत से हैं मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में बताया था के जम्षित जी टाटा के चार मकसत थे उन में से मैंने दो तो आपको बता दिये हैं और दो एक है इंडियन इंस्टूट आफ साइंस और दूसरा है हाइड्रो प्लेंट ये दोनों भी बन चुके हैं मार्च एक 2018 के मुताविक अब ये कंपनी का पूरा मार्केट कैपिटलाइजेशन है 151.62 बिलियन तो बस आज के लिए इतना ही अगर कुछ सुजा हो तो कमेंट में बता दीजिएगा अगर वीडियो अच्छा लागा हो त को लाइक और शेर कर दीजिए फ्यूचर में इसे मज़िदार वीडियो देखने के लिए चानल को सब्सक्राइब भी जरूर कर दीजिएगा फिर मिलेंगे अगले वीडियो में तब तक के लिए खुदाहाफिस